So hello and नमस्कार दोस्तों, मैं स्वराज, मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को देख सकते हो यहाँ पर क्या क्या चीज़ रखा हुआ है। सबसे पहले ये बता देता हूँ। सो ये देख सकते हो मेरे पास एक फोर वोल्ट का बैटरी है और ये दूसरा देख सकते हो ये एक दूसरा मेरा मोबाइल का बैटरी है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट का, और ये बारह वोल्ट का जो बैटरी है बाइक का, और ये है हमारा बारह वोल्ट का बैटरी का चार्जर, और ये है हमारा एक मोबाइल का चार्जर है। और ये देख सकते हो हमारे पास एक थ्री वोल्ट का एल ई डी लाइट है और ये हमारा बारह वोल्ट का लाइट है, बल्ब है। तो सबसे पहले वीडियो को आपको थंबनेल देखकर पता चल चुका होगा कि आज मैं आप सभी को क्या दिखाने वा, सिखाने वाला हूँ। सो देख सकते हो ये मेरे पास एक मोबाइल का बैटरी है, इसको आप किस तरीके से चार्ज कर सकते हो ये सिखाऊंगा, प्लस ये बैटरी को भी चार्ज करना सिखाऊंगा, इसको भी सब कुछ सिखाऊंगा। वीडियो को लास्ट, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बगल में घंटे आएगा उसको ऑल पे सेट कर देना। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो मेरे पास ये एक फोर वोल्ट का बैटरी है, इस इसमें चार्ज टोटल ही नहीं है। तो मैं आपको इसको चेक करके दिखा देता हूँ। सो देख सकते हो मैं इसमें दो वायर लगा दिया हूँ। देखिए ये माइनस के लिए मैं ब्लैक वाला वायर और देखिए प्लस के लिए मैंने येलो कलर का ये वायर जॉइंट कर दिया हूँ, शॉर्टिंग कर दिया हूँ। तो मैं इसको मतलब चेक करके आपको दिखा देता हूँ इसमें चार्ज है या नहीं। सो देख सकते हो टोटल ही चार्ज नहीं है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इसको आप इसको अगर आपको चार्ज करना है, चार्ज करने के लिए देख सकते हो मेरे पास ये चार्जर है मोबाइल का, इसके थ्रू आप इसको चार्ज कर सकते हो। चार्ज करने के लिए देखिए इसमें से दो वायर निकला है, किसी किसी में चार वायर निकलता है, उसमें से आप रेड और ब्लैक वाला वायर यूज़ कर सकते हो। तो इसके लिए मैं इसका जो रेड वाला वायर है प्लस है, मैं बैटरी के प्लस में लगा देता हूँ, और जो माइनस वाला वायर है इसमें माइनस वाले में लगा देता हूँ। तो ये क्या हमारा चार्ज हो पाएगा या नहीं मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये बारह वोल्ट का आपको किस तरीके बैटरी जो है उसको आपको किस तरीके से चार्ज करना है ये सब कुछ दिखाऊंगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देखना। सो देखिए मैं इसको लगा दिया हूँ। अभी क्या करूँगा, इसको मैं इलेक्ट्रिसिटी पे लगाऊंगा टू ट्वेंटी वोल्ट के अंदर। सो मैं इसको लगा दिया हूँ टू ट्वेंटी वोल्ट के अंदर। सो अभी हम कोई कोई बताता है कि ऐसे अगर अगर, अगर आप चार्ज करोगे तो आपका बैटरी फट जाएगा। क्यों फटेगा भाई, मैं कि रात भर लगा थोड़ी ना लगाऊंगा। इसको चार्ज करने का लिमिट है एक घंटा डेढ़ घंटा, इससे ज़्यादा मत लगाओ। लगाओगे तो ये फटेगा नहीं, ये फूल सकता है। मतलब ये वाला बैटरी अगर आप लगाओगे तो फटेगा नहीं, फूल सकता है, ठीक है। तो मैं इसको मैं लगा दिया हूँ। इसको लगाने के बाद मैं इसको स्टॉप छोड़ देता हूँ लगभग आधा घंटा। तो देखिए मैंने चार्जर को यहाँ पे लगा दिया हूँ ताकि आपको दिख सके। यहाँ देख सकते हो होल्डर के साथ में इसको कनेक्ट अटैच किया हूँ। तो सबसे पहले आपको इसको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ जो हमारी लाइट बैटरी चार्ज हो रहा है या नहीं। सो अब देखिए हमारा बैटरी जो है चार्ज हो रहा है। तो आप इस तरीके से इस बैटरी को आप चार्ज कर सकते हो। तो अभी बचा है हमारे पास एक मोबाइल का बैटरी है, इसको आप किस तरीके से चार्ज कर सकते हो। इसको भी सेम इसी प्रोसेस के थ्रू आप जो भी बारह मतलब फोर वोल्ट का जो बैटरी है इसको आप इस प्रोसेस के थ्रू आप चार्ज कर सकते हो। लेकिन आपको अगर ये डर रहेगा कि ये हमारा बैटरी फट सकता है या फट जाएगा, तो डरने की कोई बात नहीं। लेकिन हाँ, आपके लिए एक वार्निंग है, आपका अगर एज चौदह साल से कम है तो आप ऐसा कृपया घर पे अकेले मत कीजिए। सो देखिए मैं इसको कर इसको मैं अटैच कर दिया हूँ। ये हमारा जो बैटरी है अभी फ़िलहाल चार्ज हो रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको आधा घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देता हूँ। तो मिलता हूँ आधा घंटे बाद। सो ये देख सकते हो मेरा आधा घंटा ये मेरा आधा घंटा हो चुका है। तो अभी हमारा जो बैटरी है ये चार्जिंग कंडीशन में है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, इसको मैं खोल देता हूँ। खोलने के बाद इसको मैं इसमें चार्ज हो हो पाया या नहीं मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। सो देखिए इसको मैं माइनस को माइनस और प्लस में प्लस लगा देता हूँ। हमारा बल्ब जो है जल रहा है, तो इसका मतलब हमारा जो बैटरी है सक्सेसफुली चार्ज हो चुका है। और हाँ दोस्तों, आप अगर अगर इस आप इस तरीके से चार्ज कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा देर तक आप मत बैठाया करो, कम देर तक बैठाया करो, तो ये आपका ये चार्ज हो जाएगा सक्सेसफुल। सो अभी हमारे पास एक बारह वोल्ट का बैटरी है, ये है मेन। तो मैं इसको क्या करता हूँ, होल्डर को कर देता हूँ साइड में। ये आपका पास अगर इस तरीके का बैटरी है तो आप इसको किस तरीके से चार्ज कर सकते हो। इसको चार्ज करने के लिए आपको एक चार्जर बनाना पड़ेगा। सो वो चार्जर है ये वाला, देख सकते हो इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख देख सकते हो एक बारह वोल्ट का बारह जीरो का ट्रांसफार्मर है, और ये हमारे पास इसके अंदर मैंने चार डायोड लगा है और एक कैपेसिटर है। तो इसको मैंने किस तरीके से बनाया हूँ ये वाला वीडियो है हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते हो। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है दोस्तों, सब्सक्राइब करके बगल में घंटा आएगा उसको ऑल पे सेट करके रखना। सो देखिए अभी इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर एक ये वाला चार्जर मैंने किस तरीके से बनाया वो वाला वीडियो का लिंक मैं डाल दूंगा, आप जाकर देख सकते हो। तो मैंने इसको किस तरीके से बनाया हूँ सो उससे तो आप पता कर सकते हो। तो इसको आपको अगर ये वाला बैटरी को अगर चार्ज करना है बारह बारह वोल्ट का, उसको चार्ज करने के लिए आपको कुछ इस तरीके से इसको मोड़ना होगा। ये देख सकते हो मैं इसको प्लस के लिए ये वाला वायर यूज़ किया हूँ और माइनस के लिए ये वाला वायर। तो ये दोनों को मैं कुछ इस तरीके से अटैच कर देता हूँ। सो देखिए अटैच करने के बाद ये रहा, देख सकते हो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा इसका टू पिन चार्जिंग के लिए, ये देख सकते हो यहाँ पर से आया हुआ है। तो इसको मैं क्या करूँगा, ये मेरा देख सकते हो होल्डर है, यहाँ पर इलेक्ट्रिक टू ट्वेंटी वोल्ट है, तो मैं इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से अटैच कर देता हूँ। सो ये देखिए हमारा ये अभी चार्ज हो रहा है। तो मैं इसको लगभग दो घंटे की तरफ छोड़ देता हूँ, उसके बाद चेक कर देता हूँ क्या होता है। सो ये हमारा दो घंटा हो चुका है। तो सबसे पहले मैं इसको टू ट्वेंटी वोल्ट से खोल देता हूँ, उसके बाद इसको मैं चेक कर देता हूँ। सबसे पहले फटाफट मैं इसको निकाल देता हूँ। निकालने के बाद ये देख सकते हो मेरे पास बारह एक देख सकते हो बारह बल्ब बारह वोल्ट का बल्ब है, इसको मैं चेक करूँगा तो ये है मेरा माइनस, तो यहाँ पे लगेगा, और ये प्लस को यहाँ पर। सो देख सकते हो हमारा लाइट जो है ये ग्लो कर रहा है। तो I hope दोस्तों आपको पता चल चुका है आपका अगर आपके पास अगर बैटरी किस तरीके से आपको चार्ज करना है। तो आपको अगर वीडियो से कुछ भी इन्फॉर्मेशन मिली है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बगल में घंटे आएगा उसको ऑल पे सेट करके रखना। तो मैं चलता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपको।